KKz और आप देख रहे हैं मेरा channel KKz production surface friend. तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे फ्रेंड, यदि आप सीजी व्यापम के थ्रू यदि आप कोई भी ऑनलाइन एग्ज़ाम फॉर्म भर रहे हैं, चाहे कोई आप एंट्रेंस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग हो या फिर जॉब के रिगार्डिंग, तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप इस वीडियो को पूरी तरीके से देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग यही बात करने वाले हैं। तो यदि आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट किए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पर देखिए फ्रेंड, सबसे पहले मैं बता देता हूँ आपको कि यदि आप सीजी व्यापम में यदि अपना फॉर्म आप डाल रहे हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो आपको जो है कि अब अपना आधार कार्ड आपको ऐड करना पड़ेगा फ्रेंड, ठीक है। आधार कार्ड में आपका जो डॉक्यूमेंट है, जैसे कि आपका टेंथ का रिज़ल्ट है, तो टेंथ के रिज़ल्ट में जो नाम आपका दिया हुआ है, आपके फादर का नेम, आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ, ये सभी आपके आधार कार्ड में भी अपडेट होने चाहिए। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखना है, क्योंकि अब व्यापम जो कर रहा है कि अपना आधार कार्ड जो है आप अपने प्रोफाइल में आपको ऐड करना पड़ेगा, ठीक है, अपने आधार कार्ड को, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको सीजी व्यापम में आपको अपना एक रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, जहां पर आपका मोबाइल नंबर होगा, ओटीपी आएगा, देन पासवर्ड क्रिएट कीजिएगा। फिर उसके बाद आप जो है कि आप अपना ऑनलाइन आपका जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है, इमेज है, फिर आपकी सिग्नेचर है, ये सब चीज़ें अपलोड करेंगे। जो जो बेसिक इन्फॉर्मेशंस होते हैं आपकी कैटेगरीज, ठीक है, आपका जो भी नेम वगैरह है, फादर नेम, मदर नेम वगैरह ऐड करके आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन के बाद देखिए आपको यहाँ लेफ्ट कॉर्नर में आपको दिखाई दे रहा होगा प्रोफाइल का, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड को ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा कि आपके आधार कार्ड में जो नेम है वो आपका डॉक्यूमेंट में भी सेम होना चाहिए, तो ये आपको ऑथेंटिकेट करना होगा। तो सबसे पहले फ्रेंड आप जो क्या करेंगे कि अपने आधार कार्ड में जो भी आपका डॉक्यूमेंट है, रिजल्ट है टेंथ ट्वेल्थ का, वो वैसा ही सेम टू सेम नाम आप क्या करेंगे अपना सिंपली तरीके से आप अपने आधार कार्ड में अपडेट करवा लें। और साथ ही साथ आधार कार्ड में अपना मोबाइल नंबर ज़रूर अपडेट करवाइएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है कि वेरीफाई किया जाएगा आधार कार्ड का। आधार कार्ड का जो नंबर आप डालेंगे और आप नाम डालेंगे, उसके बाद वेरीफाई होगा आपका ओटीपी के थ्रू, ओटीपी आएगा, देन वेरीफाई होगा। उसके बाद देखिए फ्रेंड एक ऑप्शन आपको मिलेगा, क्योंकि मैंने ओटीपी वाला कर चुका हूँ, तो यहाँ पर देखिए लिंक your Aadhaar through biometric, तो आप बायोमेट्रिक से आपको अपना फिंगरप्रिंट ऐड करना पड़ेगा जो भी कैंडिडेट है। इसके बाद उसका प्रोफाइल के अंदर जो है कि आपका आधार का जो ऑथेंटिकेशन है पूरी तरीके से अपडेट हो जाएगा। तो इसके लिए आपको लॉगिन करना पड़ेगा, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको लॉगिन करके आपको अपने प्रोफाइल में आना है और वहाँ पर आपको ओटीपी और बायोमेट्रिक वाला सिस्टम मिल जाएगा आपको आधार कार्ड का। जब आप इसको कर लेंगे, इसके बाद जब भी आप लॉगिन होंगे तो यहाँ पर जितने भी व्यापम के एग्ज़ाम्स हैं वो सभी के सभी यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। जिस भी एग्ज़ाम पे आप अप्लाई करना चाहते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपका नाम वगैरह दिखाई देगा, मैं हाइड कर दूंगा सिक्योरिटी रीज़न के कारण। तो यहाँ पर सिंपली तरीके से सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा फ्रेंड। तो आप सिंपली तरीके से इसी तरीके से सीजी व्यापम के अंदर अपना आधार कार्ड अपडेट कर लें, अपना आधार कार्ड ऐड कर लें, जाकि ताकि आप व्यापम से जितने भी वैकेंसीज आएंगे, जो भी फॉर्म आएंगे, उसको ईजी तरीके से भर सकें बिना किसी परेशानी के। तो फ्रेंड, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए और कोई डाउट है तो आप जरूर कमेंट कीजिए। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टेड वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।